Hello guys, welcome to Cryptoverse. तो आज के वीडियो में गाइस हम बात करने वाले Ethereum के wallets के बारे में, और हम ऐसे कुछ wallets देखेंगे जो अभी टॉप चल रहे हैं। गाइस पहले मैं इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले आपको बता दूं कि बहुत लोगों के हिसाब से उनको लगता है कि उनके जो सेंट्रलाइज एक्सचेंज में वो अपने Cryptocurrency रखते हैं वही एक वॉलेट है, जैसे बाइनेंस हो गया या wazirx हो गया। बट गाइस आपको बता दूं कि वो जो wallets होते हैं वो कस्टोडियल होते हैं, वो कंट्रोल में होते हैं उस एक्सचेंज के। और अगर हम कुछ wallets की बात करें जो आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं, मतलब उनको कोई एंटिटी कंट्रोल नहीं करती, वो आपके अंडर होते हैं, तो ऐसे wallets को आप ज़्यादा प्रीफर करें, उनको बोलते हैं डिसेंट्रलाइज wallets. तो ऐसे हम कुछ wallets के बारे में आज बात करने वाले हैं। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि ये वीडियो EPNS के थ्रू स्पॉन्सर्ड है। तो चाहिए चलिए पहले हम देखते हैं EPNS क्या होता है। तो EPNS guys एक डिसेंट्रलाइज पुश नोटिफिकेशन सर्विस है, जिसमें आपको आपकी कोई भी वेब थ्री एक्टिविटी हो गई, कोई भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो गया या कोई भी डी एप्स के नोटिफिकेशन हो गए, वो आप अपने मोबाइल फ़ोन में एक ऐप में पा सकते हो। उसके लिए आपको सिंपली उस सर्विस के लिए सब्सक्राइब करना है और आप उसके नोटिफिकेशन देख सकते हो वॉलेट को लिंक करने के बाद। तो गाइस जब हम जान चुके हैं EPNS के बारे में, तो चलिए इस वीडियो के मेन टॉपिक का शुरुआत करते हैं। पहले हम wallets के नाम देखने और उनके डिस्क्रिप्शन देखने से पहले हम देखते हैं wallets के बारे में। तो गाइस आपको बता दूं कि जो ये Ethereum wallets होते हैं, bitcoin के बाद Ethereum ही है जो सेकंड लार्जेस्ट Cryptocurrency है मार्केट कैप के हिसाब से, आपको पता होगा। आप कॉइन मार्केट कैप में जाके टॉप Cryptocurrency देख सकते हो एज पर मार्केट कैप, तो उसमें Ethereum अभी सेकंड पोजीशन पे स्टार्ट स्टैंड करता है। तो लोग क्या कर रहे हैं कि बहुत सारे इन्वेस्टर्स Ethereum में इन्वेस्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि Ethereum बहुत स्ट्रांग है, उसके डेवलपर्स बहुत ज़्यादा है, उसकी कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग है, बहुत सारे नए नए फीचर्स लेके आ रहा है रिसेंटली। तो इसके लिए Ethereum का डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है आज के टाइम पे। और इसी के साथ अब wallets में आपके Crypto सिक्योर रखना बहुत ज़रूरी है। तो आप कोई भी वॉलेट चूज करो उसके पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें आप अपनी वॉलेट में देख के राइट वॉलेट चूज करोगे। तो सबसे पहली चीज़ होती है प्राइवेट कीज। आपकी जो प्राइवेट कीज है वो सिक्योर होनी चाहिए और आपके कंट्रोल में होनी चाहिए। सेकंड है ईज ऑफ यूज। आपको वो वॉलेट यूज करने के लिए कोई कोर्स या कुछ ना करना पड़े, वो एकदम यूजर फ्रेंडली हो, एकदम ईजी हो यूज करने में। थर्ड है डेवलपमेंट कम्युनिटी। कल को जाके कुछ भी माइनर सा बग भी आता है उस वॉलेट में तो उसकी डेवलपर कम्युनिटी होनी चाहिए जिसमें आप अपना रेस कर सकते हो क्वेरी और आपको जल्दी उसका रिजोल्यूशन मिल जाए। फिर है बैकअप एंड सिक्योरिटी। उसकी सिक्योरिटी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, सिक्योर वॉलेट होना चाहिए, तभी कोई उसको ऑप्ट करेगा या उसमें अपने कॉइन्स रखेगा, और उसमें बैकअप की फैसिलिटी होनी चाहिए। Then NFT support. NFT support होगा तो भी बेस्ट है, नहीं हो तो भी हम उसको चला सकते हैं। और लास्ट है कंपेटिबिलिटी। कंपेटिबिलिटी सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस। ऐसा ना हो कि आपने एक वॉलेट रखा है कुछ अलग डीफाई एक्टिविटीज के लिए और कुछ डीफाई एक्टिविटीज में सपोर्ट नहीं कर रही, उसके लिए आपने एक और वॉलेट लिया। तो इससे अच्छा कि गाइस आप एक ऐसा यूनिवर्सल वॉलेट चूज करें जिसमें वो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेबल हो, लगभग उसमें सारे डीफाई की फैसिलिटीज हो। तो ये चीज़ें को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए जब भी आप अपने लिए राइट वॉलेट चूज करते हो। अब नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके। आ, सबसे पहले सबसे पहले इस लिस्ट में आता है मेटामास्क। अब गाइज मेटामास्क का नाम ऐसा कोई भी मुझे लगता नहीं हो Crypto में होगा जिसको इसका नाम पता नहीं होगा। मेटामास्क आज के टाइम पे सबसे बेस्ट एंड टॉप वॉलेट है। अब अगर आप इस वॉलेट को ऑप्ट नहीं कर रहे हो तो फिर मुझे पता नहीं कि आपकी क्या इससे कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स है। हाँ, सो मेटामास्क अभी के टाइम पे मैं भी रिकमेंड करता हूँ एंड मैं खुद इसे यूज करता हूँ। तो मेटामास्क डेस्कटॉप में भी अवेलेबल है, आप नॉर्मली एक गूगल क्रोम के या कोई भी ब्राउजर के एक्सटेंशन से इसको यूज कर सकते हो। कुछ आपको सॉफ्टवेयर है कुछ भी इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, ये मोबाइल में भी अवेलेबल है। और करेंटली आप इसका यूजर बेस देख सकते हो गाइस 21 मिलियन, इसके हाफ भी कोई और वॉलेट अभी तक स्टैंड नहीं करता है। और मेटामास्क के बारे में मुझे कोई इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है, आपको पता होगा ये सबसे पॉपुलर Ethereum वॉलेट है। और कोई भी लिस्ट हम वॉलेट की बात करें और मेटामास्क का नाम ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। और साथ ही साथ ये आपको खाली आपके Cryptocurrency स्टोर करने की फैसिलिटी नहीं देता है, आप इसे कोई भी डिसेंट्रलाइज Ethereum ऐप्स हो गए, डेप्स हो गए, या स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो गया, या कोई भी डीफाई की एक्टिविटी हो गई, उससे आप इंटरेक्ट कर सकते हो। ये इतना फ्लेक्सिबल है, इतना कॉम्पिटेबल है। और साथ ही साथ इसमें एक्सटेंशन है, जैसे कि आप सिर्फ Ethereum नहीं, जैसे Ethereum के लेयर या लेयर वन और लेयर टू सॉल्यूशन जैसे polygon हुआ, ये सबको भी, ये सब नेटवर्क को भी एक्सेस कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें टेस्ट नेटवर्क भी आते हैं, रिंग भी हो गया, कोवन हो गया, तो वो डेवलपर फ्रेंडली भी ये वॉलेट है। तो ये था गाइस मेटामास्क के बारे में। नेक्स्ट हम देखते हैं लेजर नैनो एक्स। आपको बता दूं ये लेजर नैनो एक्स आपने भी सुना होगा, ये रिसेंटली न्यूज में बहुत था। ये एक हार्डवेयर वॉलेट है और करंटली इसका यूजर बेस थ्री मिलियन है। अब हार्डवेयर वॉलेट में ये अभी सबसे बेस्ट चल रहा है और ये Ethereum वॉलेट का एक हार्डवेयर वॉलेट है। इसमें Ethereum और Ethereum के ब्लॉकचेन की जितनी भी कॉइन्स आती है आप सब उसमें सपोर्ट करती है। इसमें जो ब्लूटूथ कैपेबिलिटी है इसकी, उससे आपको बहुत इंक्रीज मोबिलिटी, मतलब क्या होता है कि आप इसको कहीं भी ले जा सकते हो इजिली, इसको कनेक्ट कर सकते हो अपने फोन से। तो ये इसमें बहुत अच्छा फीचर है। और ये एक टाइम पे मैंने जैसे आपको बताया मल्टीपल कॉइन्स को हैंडल कर सकता है कि Ethereum हो गए और Ethereum के जो भी और दूसरे कॉइन्स होते हैं उन सबको हैंडल कर सकता है। थर्ड आता है ट्रेजर। तो ट्रेजर जो वॉलेट है वो भी एक हार्डवेयर वॉलेट है और वो उसके अभी करंट यूजर्स हैं वन मिलियन। और साथ ही साथ ट्रेजर वॉलेट जो है वो फर्स्ट bitcoin हार्डवेयर वॉलेट था। सबसे पहले ये bitcoin के लिए लॉन्च हुआ था, देन ट्रेजर ने अभी Ethereum को भी इंक्लूड कर दिया है। उसके लिए आपको my Ether wallet web interface को यूज करना पड़ेगा Ether Ethereum Ether को स्टोर करने के लिए। और आप इसको Ether को ऑफलाइन रख सकते हो। उसमें सिक्योर एक इलेक्ट्रॉनिक चिप है जो तभी ट्रिगर्ड होगी, मतलब तभी आप उसमें कुछ ऑपरेशन कर पाओगे जब आप इसमें राइट अपना पासवर्ड डालोगे। तो ये बहुत ही अच्छा सिक्योर हार्डवेयर वॉलेट है और ये सबसे पुराना पहला हार्डवेयर वॉलेट जो लॉन्च हुआ था। फिर फोर्थ वॉलेट की जो हम बात करें वो है गॉडा। जो गॉडा वॉलेट है ये भी डेस्कटॉप प्लस मोबाइल के लिए अवेलेबल है और इसके यूजर्स अभी 935 के हैं। तो आपको इसे पता चल गया होगा कि ये हार्डवेयर वॉलेट नहीं है। गॉडा एक नॉन कस्टोडियल वॉलेट है Ethereum स्टोरेज के लिए। नॉन कस्टोडियल मतलब ये आपके कंट्रोल में है, कोई थर्ड पार्टी इसको हैंडल नहीं करती है। और ये वॉलेट की फीचर सबसे अच्छी इजी टू यूज, ये बहुत ईजी है यूज करने में, इसकी यूआई बहुत अच्छी है, यूजर फ्रेंडली यूआई है और आपको बहुत हाई लेवल ऑफ सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करती है। आप ही इसके ऑनर रहोगे और इसके जो प्राइवेट की होगी वो आपको ही सेट करना है और आपको स्टोर करके मतलब अपने पास सिक्योरली रखना है। ये आपको टोटल कंट्रोल लेता है, पूरा आपके हाथों में कंट्रोल होता है Ethereum और आपके दूसरे money जो भी आप गॉडा में स्टोर करते हो। फिफ्थ की बात करते हैं वो एक्सोडस। एक्सोडस जो Crypto सॉरी वॉलेट है, ये भी डेस्कटॉप प्लस मोबाइल दोनों में, और इसके करंट यूजर 875 के है। तो एक्सोडस अभी का world first multi crypto currency desktop wallet है, जिसमें आप मल्टी ब्लॉकचेन के Cryptocurrency रख सकते हो और इसका भी बहुत यूजर फ्रेंडली इंटरफेस है। जब आप एक्सोडस वॉलेट को ओपन करते हो तो एक आपको पाई चार्ट दिखता है गाइस। पाई चार्ट बहुत अच्छा वे है कोई भी चीज को रिप्रेजेंट करने का, और उसमें आपको कंप्लीट आपकी कॉइन की होल्डिंग्स दिखेगी और उसमें आप इजीली देख सकते हो कि मेरे पास कितने कॉइन्स कौन से ब्लॉकचेन के एंड ऑल। तो ये करंटली अभी सेवन Cryptocurrency को सपोर्ट करता है और ये पहला डेस्कटॉप वॉलेट है जो अभी safe shift crypto currency exchange के लिए यूज होता है। तो गाइज ये था एक्सोडस के बारे में। अब लास्ट हम देखते हैं एटॉमिक वॉलेट। तो एटॉमिक वॉलेट जो है वो डेस्कटॉप प्लस मोबाइल के लिए अवेलेबल है और इसमें 785 के यूजर्स के करंटली है। एटॉमिक वॉलेट एक Cryptocurrency वॉलेट है जो Ethereum और सिर्फ E R C twenty tokens के लिए बना है अभी। ये वॉलेट में आप स्टोर कर सकते हो, आपको कॉइन्स एक्सचेंज करने वो भी आप कर सकते हो, आप यहाँ तक कि एक बैंक के कार्ड से भी इसमें परचेज कर सकते हो। और ये वॉलेट आपको एन्क्रिप्शन बहुत अच्छा प्रोवाइड करता है आपके प्राइवेट कीज का, आपके स्मार्टफोन के थ्रू ही, और आपको इसमें भी कंप्लीट एक्सेस होता है आपके प्राइवेट की का। तो गाइस आज के वीडियो के लिए इतना ही। आई होप कि मैंने आपको छह wallets के बारे में समझाया, आपको अभी एक आइडिया आ गया होगा कि मैं कौन सा वॉलेट यूज कर सकता हूँ। देखो गाइस मैं आपको इसको कंक्लूड करके बताता हूँ कि दो टाइप के wallets है मेजरली, एक है सॉफ्टवेयर वॉलेट, एक है हार्डवेयर वॉलेट। अगर आप सॉफ्टवेयर वॉलेट प्रीफर करते हो तो MetaMask is the best option currently in market. MetaMask को आप यूज करें, वो आप उसको इजीली यूज कर सकते हो, बहुत ईजी है यूज करने का। हम फ्यूचर में उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो का भी प्लान करते हैं कि आप सीख सकते हो कि कैसे मेटामास्क के सारे फीचर्स क्या और एकदम ईजिली हम कैसे यूज करें। अगर आप हार्डवेयर वॉलेट के लिए जा रहे हो तो लेजर नैनो एक्स के साथ जाए, उसके यूजर बेस भी बहुत अच्छा है और उसमें फीचर्स भी कुछ ब्लूटूथ कंपेटेबिलिटी एंड ऑल जो उसको बाकी हार्डवेयर वॉलेट से स्टैंड आउट करता है। तो गाइज आई होप कि आपको डिसीजन मिल गया होगा कि आपको कौन से वॉलेट को यूज करना चाहिए, ना कि आप कोई सेंट्रलाइज एक्सचेंज के वॉलेट को यूज करें। तो अगर आपको गाइस इसमें सीखने मिला हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियो के लिए Cryptoverse को देखते रहें। Thank you.